नमस्कार दोस्तो हिंदी टेक मंत्रा चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो अगर आपका आईशे आईशे बैंक में अकाउंट है और आपको इंटरनेट बैंकिंग का यूजर आईडी और पासवर्ड नहीं पता है तो आप ऑनलाइन जाकर उसे कैसे प्राप्त कर सकते हैं आने के लिए वीडियो के साथ बने रहे और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब वाला बटन प्रेस कर दीजीगा तो चलते दोस्तों वीडियो की तरफ और उसके लिए हम ओपिन कर लेते हैं ब्राउजर अभी दोस्तों य आईसे बैंक.com लिखकर सर्च कर लेंगे और जैसे हम आईसे बैंक.com लिखकर सर्च करते हैं तो हमारे समने देखी कुछ इस तरीके से आईसे इंटरनेट बैंकिंग का वेब साइट ओपिन होकर आ जाता है और यहाँ पर हमें हमारा यूजर आडियो और पासवर्ड जैसे हम यहाँ लॉग इन बटन पर क्लिक करते हैं तो हमारे समने देखी कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपिन होकर आ जाता है यहाँ पर हमें लॉग इन करने के लिए यूजर आडियो और पासवर्ड पूछा जा रहा है तो फिलाल दोस्तो हमारे पास यूजर आडियो पासवर्ड उपलब्द नहीं है तो उसके लिए आपको यहाँ पर दिखे गेट यूजर आड़ी और नीचे गेट पासवर्ड का आप्शन देखने को मिल जाता है अगर आपको अपना पासवर्ड या यूजर आड़ी प्राप्त करना है तो आप यहाँ से अपना यूजर या password प्राप्त कर सकते हैं तो फिलाल दोस्तों हमारा user id हम प्राप्त करना चाहते तो इसके लिए हम यहां get user id के option पर click कर लेते हैं तो जैसे हम यहां get user id के option पर click करते हैं तो हमारे समने कुछ इस तरीके से interface open होता है और यहाँ पर हमें user ID प्राप्त करने के लिए कुछ information देनी होती जैसा कि bank account, debit card, credit card और travel card और last में है pay later इन में से कोई एक भी detail आपके पास उपलब्द रहेगी तो आप यहाँ से अपना user ID और password generate कर सकते हैं तो हम यहाँ पर फिलाल bank account select कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर हमारा bank account number fill कर लेते हैं तो bank account यहाँ पर select करने के बाद जैसे हम यहाँ पर bank account number fill करते हैं तो हमारा account verify हो जाता है automatically और फिर नीचे हमें mobile number fill करने का option open होकर आ जाता है तो यहाँ पर हमें हमारा bank से registered mobile number भी fill कर लेना है और फिर go button पर click कर लेना है तो जैसे ही दोस्तों यहाँ पर हम go button पर click करते हैं तो कुछ इस तरीके से interface open होता है अभी यहाँ पर हमारे debit card को verify करने के लिए हमें debit card के कुछ details इंटर करने होते हैं जैसा कि आपको आपके debit card के पीछे कुछ इस तरीके से box type देखने को मिल जाएगा अब यहाँ पर box के अंदर जो numbers दिये गए हैं alphabet के हिसाब से उसी के according आपको यहाँ पर numbers proper तरीके से fill कर लेने हैं और फिर go button पर click कर लेने हैं तो यहाँ पर जैसे detail fill करने के बाद आप go button पर click करते हैं तो आपका जो user ID है आपके mobile number पर भेज दिया जाता है आप यहाँ पर देख सकते हैं योर internet banking user ID has been sent to your registered mobile number ठीक है तो देखिए कुछ इस तरीके से हमें भी हमारे mobile पर SMS ज़ौरा हमारा user ID receive हो चुका है जैसे कि दोस्तो हमें हमारा internet banking का user ID प्राप्त हो चुका है अगर आपको user ID मिल जाता है तो उसके बाद आप आसानी से अपना password generate कर सकते हैं यहाँ पर भी देखो आपको password generate करने का option मिल जाता है need login password उसके बाद यहाँ generate now के button पर click करेंगे तो हमें कुछ इस तरीके से interface देखने को मिल जाएगा यहाँ पर three step बताये गए हैं उसी के हिसाब से हम अपना password generate कर सकते हैं ठीक है तो उसके बाद चलते हैं अभी हम यहाँ click here to proceed button पर click कर लेते हैं अभी यहाँ पर हमें user ID और हमारे bank से registered mobile number fill कर लेना है user ID और bank से registered mobile number fill करने के बाद नीचे हमें go button पर click कर लेना है तो चलते दोस्तों यहाँ पर हमारे mobile पर जो भी user ID receive हुआ है उसे हम यहाँ पर fill कर लेंगे user ID fill करने के बाद नीचे mobile number भी प्रापर तरीके से fill कर लेंगे हमारे bank से registered वाला और फिर यहाँ go button पर click कर लेंगे करने के बार नीचे हमें card का verification जो detail है उसे भी proper तरीके से fill कर लेना है जैसे कि हमने user id generate करते time किया था जैसे यहाँ पर card detail fill कर लेंगे उसके बाद go button पर click करेंगे उसके बार next page open होगा वहाँ पर हमें हमारा नया password generate कर लेना होता है तो एक बार दोस्तों जैसे हम हमारा नया password generate कर रखा है इसलिए हम आगे की तरफ proceed नहीं करते हैं तो यहां से हम bike हो जाते हैं और फिर यहां हम login page पर आ जाते हैं तो यहां पर दोस्तों अभी हम यह user id और password fill करके हमारा internet banking आसानी से login कर सकते हैं तो दोस्तों कुछ इस तरीकी से आप ICSA bank का user id और password आसानी से generate कर सकते हैं तो और मिलते हैं ऐसे ही किसी और जानकारी भरी वीडियो के साथ